हेलो फ्रेंड्स स्वागत आप सब का मेरी यूट्यूब चैनल जिसका नाम है विकास 3-1 टैग फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप इंस्टाग्राम में से फोटो को कैसे हटा सकते हैं कैसे उसे डिलेट कर सकते हैं चाहे आपकी कोई भी पोस्ट हो आपकी कोई वीडियो हो आपकी कोई भी जो आपकी real है वो भी आप अटा सकते हैं तो वीडियो चोटी सी अगर काफी ज़ादा informative है तो वीडियो को पूरा लास्त तक ज़रूर देखेगा वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नीम है तो इ तो friends हम आ चुके हैं अपने mobile phone की screen के उपर जैसके आप लोग देख सकते हैं तो इसमें हमें सबसे पहले अपनी Instagram की जो application है उसको open कर लेना है तो मैं इसे open कर लेता हूँ तो मैंने अपनी Instagram की profile को open कर लिया है आपको अपनी Instagram में login कर लेना है मैंने इसमें एक dummy channel से login किया हुआ है उसके बाद हमें नीचे यहाँ पर नीचे जो corner है हमारा bottom वाला उसमें हमें अपनी profile के उपर click करना है और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन post है मेरे तो मैंने में से कोई भी एक post आपको delete करके दिखाता हूँ जैसे यह पहले वाला post है तो यहाँ से हमें इसे open कर लेना है click करके और यहाँ पर इसके photo के उपर आप देख सकते हैं यहाँ पर three dots आपको दिखाई देंगे तो आपको इन three dots के उपर click करना है उसके बाद आपको यहाँ पर delete का option दिखाई देगा तो आपको इस delete वाले option के उपर click करना है और यहाँ पर यहाँ आपसे बोल रहा है you will be able to restore this post from setting account ठीक है यहाँ से आप इसे recently deleted within 30 days आप इसे recover भी कर सकते हैं जैसे मैं यहाँ पर इसे delete कर देता हूँ आप delete के उपर click कर देना है तो आप दुबार अपनी profile पर आप देख सकते हैं refresh करके यहाँ पर यह अप देद दो post होगे और वो post हमारा delete होगा है तो इस तरीके से आप आसानी से instagram से अपनी कोई भी photo delete कर सकते हैं कोई भी post delete कर सकते हैं तो friends आपने देखा कि किस तरीके से हम instagram में से photo को हटा सकते हैं उसे remove कर सकते हैं अगर आपको फिर भी video से related कोई भी query कोई भी question है तो आप मुझे नीचे comment section में comment करके ज़रूर बताएं और अगर आपको video अच्छी लगी हो पसंदाई हो तो इसे ज़दा ज़दा like और share करें Thank you